जब से मारुति इंडिया ने अपनी इस फैमिली बजट गाड़ी को अपग्रेड करने के बाद में लॉन्च किया है, और प्लस पॉइंट ये है कि इसके माइलेज पर भी ज़बरदस्त काम किया है, क्योंकि करंटली ये गाड़ी सीएनजी पर 35.6 केजी का और पेट्रोल पर भी 24.97 के का ज़बरदस्त माइलेज देती है। तो चाहे आप इसका पेट्रोल वेरिएंट देखते हैं या फिर सीएनजी वेरिएंट देखते हैं, मार्केट में निश्चित रूप से इसके कंपटीशन में दूसरी कोई गाड़ी टिक नहीं पाती है। और करंटली फ्यूल की सिचुएशन को देखते हुए लोग भी इस गाड़ी की तरफ ज़बरदस्त अट्रैक्ट हो रहे हैं। और जब से इसका रीलॉन्च किया गया है, ये गाड़ी धड़ाधड़ बुक हो रही है और टॉप टेन गाड़ियों में शामिल है। अगर आप इसकी सेलिंग रिपोर्ट देखते हैं 2022 में आठ हज़ार छह सौ तिरासी यूनिट सेल हुई है maruti celerio की। 5.25 लाख से इसका प्राइस स्टार्ट हो जाता है अगर आप एल एक्स आई वेरिएंट लेते हैं। और अगर आप इसका सीएनजी देखते हैं, जो केवल एक ही वेरिएंट आता है वी एक्स आई सी एन जी, तो 6.69 लाख इसका एक्स शोरूम प्राइस है। ऑन रोड लगभग 7.53 लाख में आपको ये गाड़ी मिलती है। और यही वो गाड़ी है जिसका माइलेज सबसे ज़्यादा है, लगभग 36 के आसपास इसका माइलेज जाता है। और करंटली तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि सेम सेगमेंट में अदर किसी ब्रांड की गाड़ियां अवेलेबल नहीं है। नेक्स्ट गाड़ी अगर हम लेते हैं सेम सेगमेंट में हुंडई की ग्रैंड आई टेन नियोस है, जो कि सीएनजी में स्पोर्ट्स वेरिएंट में आती है और इसका प्राइस अगर एक्स शोरूम बताएं आपको 7.70 लाख है। नेक्स्ट अगर गाड़ी देखते हैं तो टाटा की टियागो है, जिसका first variant X E C N G है, तो 6.30 लाख है। प्राइस आप देख लीजिए, आपको ऑन रोड भी प्राइस बता देते हैं ताकि बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना हो। Maruti Celerio V X I C N G seven point fifty three lakh approx price मानिए। टाटा टियागो 7.15 लाख यानी कि सात लाख पंद्रह हजार पाँच सौ अस्सी रुपये। Hyundai Grand i ten Nios आती है आठ लाख इकहत्तर हजार के आसपास, थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है। तो ये इनके ऑन रोड प्राइस हैं। इसके अलावा मेन पॉइंट होता है किसी भी गाड़ी को आप परचेज करते हैं माइलेज, इंजन और पावर। तो यहाँ पर celerio की अगर इंजन की बात करें तो नौ सौ अट्ठानवे सीसी का के टेन सी का इंजन मिलता है। टियागो अगर आप देखते हैं तो 1.2 लीटर का आई सी एन जी मिलता है 1.2 लीटर में, यानी मोर पावर है। Hyundai Grand i ten Nios देखते हैं तो 1.2 लीटर का कापा पेट्रोल है, तो इसमें भी आप मोर पावर कह सकते हैं, 1.2 लीटर का है। maruti celerio में आपको 3 सिलेंडर का इंजन मिलता है, टियागो में भी 3 सिलेंडर मिलता है, जबकि ग्रैंड आई टेन में आपको 4 सिलेंडर का इंजन मिलता है। अब आ जाइए पावर पर, तो maruti celerio V X I C N G देती है 55.92 बी एच पी की पावर, टाटा टियागो देती है 72 बी एच पी की पावर 6000 आरपीएम पर, जबकि ग्रैंड आई टेन नियोस भी देती है केवल 68.05 बी एच पी की पावर। तो यहाँ पर आप कंपेयर कर लीजिए जब भी किसी भी गाड़ी को आप परचेज करते हैं, बेशक किसी भी ब्रांड को आप पसंद करते हैं। पावर के बाद आता है माइलेज, तो maruti celerio जहां पर 35 तक का माइलेज देती है, जो एआरआई सर्टिफाइड है। टियागो का माइलेज आता है 26 का सीएनजी पर, हुंडई ग्रैंड आई टेन नियोस का आता है 24 का सीएनजी पर। पर इन तीन गाड़ियों के फुल कंपेयर के बाद एक बात निकलकर बिल्कुल क्लियर आती है कि माइलेज में निश्चित रूप से celerio सबसे ज़्यादा है, चाहे आप टियागो से कंपेयर करते हैं, ग्रैंड आई टेन नियोस से कंपेयर करते हैं। बाकी कंफर्ट में आपको और गाड़ियां भी अवेलेबल हैं। इसके अलावा कुछ एक ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपके भी माइंड्स में आते होंगे जो मारुति को आज भी इम्प्रूव करने की आवश्यकता है। बाकी बात करें माइलेज के बारे में तो निश्चित रूप से मार्केट में कोई भी गाड़ी इसके सामने नहीं टिक पाती है और करंट में फ्यूल के दामों को देखते हुए ये गाड़ी 100% कस्टमर को अट्रैक्ट करती है और यही वो पॉइंट है जिस कारण से ये गाड़ी अच्छी खासी सेल होती है। और ख़ास तौर से रीलॉन्च के बाद में इस गाड़ी का जो चेंजेस किया गया है एक्सटीरियर और इंटीरियर में, इस गाड़ी की काफ़ी ज़बरदस्त डिमांड बढ़ी हुई है, जिस कारण ये गाड़ी टॉप टेन में शामिल रहती है। किसी भी गाड़ी को परचेज करने में एक और मेन पॉइंट होता है गाड़ी का साइज, जिससे आपको कंफर्ट मिलता है। तो लेंथ में celerio है छत्तीस सौ पचानवे एम एम, टियागो है सैंतीस सौ पैंसठ एम एम, जबकि Hyundai Grand i ten Nios है अड़तीस सौ पाँच एम एम। विड्थ की बात करें सोलह सौ पचपन एम एम celerio है, सोलह सौ सतहत्तर है टाटा टियागो, जबकि ग्रैंड आई टेन नियोस है सोलह सौ अस्सी एम एम। हाइट की बात करें तो पंद्रह सौ पचपन celerio है और टियागो है 1535, जबकि आपकी ग्रैंड आई टेन नियोस है 1520 एम एम। अब वेरिएंट वाइज आपके लिए इसके प्राइस भी शेयर कर देते हैं। अगर आप देखते हैं V X I A M T तो 6.24 लाख, Z X I A M T है 6.44 लाख, Z X I plus A M T है 7 लाख, एल एक्स आई है 5.25 लाख जो इसका फर्स्ट वेरिएंट है। इसके अलावा वी एक्स आई है 5.74 लाख, जेड एक्स आई है 5.94 लाख और जेड एक्स आई प्लस है 6.50 लाख। और सी एन जी में जो इसका वेरिएंट है V X I C N G, इसमें फीचर्स भी काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, 6.69 लाख के अंदर आता है। तो ये है ऑल डिटेल्स maruti celerio के ऑल वेरिएंट्स के प्राइस के बारे में। परचेज करने जा रहे हैं किसी ब्रांड्स की गाड़ी को और उसके प्राइस के बारे में या डिस्काउंट्स ऑफर्स के बारे में करंटली जानना चाहते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर फॉलो करके हमारे साथ लाइव चैट भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप फिलहाल किसी भी ब्रांड की गाड़ी को ऑन करते हैं यानी यूज़ करते हैं और उसके बारे में अपने ओपिनियन चैनल पर सभी सब्सक्राइबर के साथ शेयर करना चाहते हैं तो इसके लिए आप इंस्टाग्राम पर हमें मैसेज कीजिए, हमारी टीम आपसे कांटेक्ट करेगी और आपकी इन्फॉर्मेशन, आपका ओपिनियन सभी सब्सक्राइबर के साथ चैनल पर शेयर किया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। नमस्कार दोस्तों।